सब्सक्राइब करें एसन टेक्निकल चेनल को और प्रेस करें इस बेल आइकोन को ताकि आपको मिल सकें वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले एलो फ्रेंज फ्रेंज आज का हमारे वीडियो का टोपिक है सिंगल फेस पंप मोटर को मल्टिपल प्लेस से ओन या ओफ किस तरह किया जाता है आज के सुटियम हम प्रेक्टिकली समझने वाले है उससे पहले हम यह समझ लेते है इस तरह की कंट्रूल वाइरिंग की रिक्वा जितने भी पोजिशन हो, सबी जगासा हमारी मोटर को ओन यह ओन कर सके आज की शोडियो में हम प्रेक्टिकली समझने वाले हैह तो इसके लिए सामान यह कंपोनेन देखा जाए तो हमें हमारी कंट्क्टेक्टर की रिक्वायायमेंट हो गी चुकि हम Contactador की Controlling बहुत है किस तरहra इस Pump को हम Multival Place से wanna off कर सकेगे उसके बार इसके डॉरइंग को हम समझेगे किस तरह उसके डॉरेंग बनाई जाएगए और किस तरह यह work करेगा, यह भी आज की सब्सक्राइब हम practically देखने वाले है, चलिए हम इसकी control wiring पहले बना लेते है, चलिए हमारी control wiring बनकर complete हो गई है, पहले हम देख लेते किस तरह यह work कर रहा है, उसके बाद से connection हमने किस तरह किया है, वह हम drawing में समझेगे, चलिए पहले द start हो जाएगी, और कहीं से भी इसे off कर सकते है, suppose अभी हम ने इसे, देख लेते है किस तरह, तो अभी हम इसे यहां से on करते है, और यहां से off कर सकते है, अब हम चाहते हैं, यहां से on करे, और यहां से off करे, तो यहां से off हो सकती है, यहां से on करे, और यहां से off करे, that means कहीं से काहए on और कह इसे भी off किया जा सकता है। विल्डिंग में रहते हैं, कहीं भी आपकी कॉलोने में कोई मोटर है। जिससे आप जब चाह determined on कर सकते हैं। जहां से चाहते हैं और और जहां से जाते हैं off कर सकते हैं तो और इस तरह पर आसनि से किया जासकता है चले मिंकिस के ड की गई हैं आएंग में पहले समझमझ लेते हैं को चलिए सबसे पहल्ए हम फेज की कनौल वाईरिंग समझते हैं किस तरह आपनद हैं कि है है ये हमार पस control mcb है यहाँ contactor है यहाँ एक place है यह second place और यह are third place है चाय सबसे पहले हम क्या करते है की wiring कर लेते है Neutral की wiring last step करेगा sबसे पहले हम face को क्या करेगी जो हमारा face होगा उसे हम ले लिजा गे nc push button में दे देना है जो हमारा stop push button है और जितने भी NC connect है 2 प्लेस, 3 प्लेस, 4 प्लेस 5 प्लेस, जितने भी प्लेस आपके पास है उतने NC में सबसे पहले आपने face को connect कर देना हमारे पास 3 प्लेस है तो हम 3 ही जगहा पर face को पहले connect कर दिया है अब इससे हमें पूश बटन में किस तरह देना है और contactor में किस तरह देना है यह समझ लेते हैं हमारे सभी NC पूश बटन complete हो गया है अब हमें क्या करना है जो NC का output होगा ध्यान रखे जो NC का output होगा उसे ही लगा कर हमें तीनों एनों में incoming में देना है बर ध्यान रखे जो आपका last NC होगा उस last NC से निकालना है आपको इस last NC से निकालकर हमें क्या करना है जितने भी एनों पूश बटन है उनके incoming में अभी हमें दे देना है अब हमें क्या करना है जस्त हमारे एनों पूश बटन में supply आ गयी है इस NC से होते हुए अब क्या होगा जो हमारा एनों पूश बटन होगा इस एनों पूश बटन की supply को हमें निकालकर contactor में देना है तो इससे क्या होगा हम जैसे कि इस एनों पूश बटन को प्रेस करेगे हमारा contactor operate होगा बट operate कब तक होगा जस्ट यब तक हम इसे प्रेस करके रखेगी, यह तो एक के लिए हुआ, अब हमें क्या करना है, जो दुसरे का आउटपुट होगा और जो तिसरे का आउटपुट होगा, तीनों को हमें एक ही जगा पर ला जाना है, यह तो आप तीनों को यहां पर ले आईए, यह तीनों को आपको wire कम से कम लगेगा तो इस तरह आपका जो connection होगा वो complete हो जाएगा भी हम neutral की wiring कर लेते हैं और यह जो अभी हमने इसमें hold down भी connect नहीं किया है यह हम neutral पहले contactor में connect कर देते हैं अब hold down हमें कहां से देना है यहां समझ लेते हैं तो आपके जितने भी NC हो NC सारे खतम हो जाए जो last NC हो उस last NC में आपके बस continue supply यहां पर आती रहेगी या फिर इस first NO में तो हम क्या कर सकते हैं या तो इस NO से, NO के incoming से या NC का output से तो NC का output से हम यहां पर hold down connect कर देगे इस condition में क्या होगा हम हमारी motor को यहां से on करे चाहिए और यहां से off करे कहीं से भी करे और hold down हमारे contactor को continue मिलता रहेगा तो आप आपके motor को यहां से भी on off कर सकते हैं यहां से भी on off कर सकते हैं यहां पर आपको ध्यान दखने वाली बात ही है कि जो भी NC का last NC हो लास्ट NC आपको यहां के incoming में देना है और जितने भी यहां का output हो सभी यहां का output को आप एक साथ कर लीजिए और contactor में ले जाके इसे operate कर लीजिए ताकि आप कहीं से भी operate करे यहां को तापका यह contactor operate हो जाए चले एक control wiring वेसे जो भी धियान रखे जो आपको contactor में जो वायर जा रहा है उसी push button में सभी आप जो भी आपके अनों का output है उसे connect कर लेजिए और यहां से contactor मिले जाए चले एक बाद फिर से देख लेते हैं कि इस तरह हमारा starter work कर रहा है इसका जो connection है जिस तरह हमने drawing में दिखाया था उसी तरह इसका connection क्या है कुछ भी हमने इसमें change नहीं किया है चले एक बाद इसे फिर से देख लेते हैं किस तरह इसे on यह operate होता है सबसे पहले control MCB को हमने on किया अब हम चाहते हैं यहां से इसे on करे और यहां से इसे off करे यहां से on करे और यहां से off करे यहां से इसे कहीं से भी on और कहीं से भी off किया जा सकता है और एक और चीज़ सबसे आपने आपके starter को motor को यहां से on किया अब यह दूसरा बंदा इसे यहां से on करता है तो यह on नहीं होगी इसे यहां से off किया जा सकता है बटन नहीं किया जा सकता तो फेंड्स आए ओप आपको हमारे यह वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो कैसे लागा हो तो like का button जरूर प्रेस करें कि इस से हमें बता चलेगा आपको हमारे वीडियो कैसे लग रहे है और आगे आपके लिए हम इ नहीं, ठेंक्स फ्रेंड्स